सुप्रभात बच्चों, मैं हूँ आपकी हिंदी की अध्यापिका हरदेवी खत्री। बच्चों, आज का हमारा सुविचार है teachers open the door but you must enter by yourself. मैं अपना सुविचार फिर से दोहराऊँगी teachers open the door but you must enter by yourself. बच्चों, मैं आज आपको इसका अर्थ बताऊंगी कि टीचर जो है, अध्यापक, ज्ञान के द्वार आपके लिए हमेशा खुले रखते हैं। टीचर्स जो है वो हमेशा आपको देना चाहते हैं, लेकिन आप उनसे कितना लेते हो ये आप पे डिपेंड है। समझ में आया बच्चों? टीचर तो आपको ज्ञान देते हैं ना, लेकिन आप उनसे कितना ज्ञान लेना चाहते हो, कितनी नॉलेज बढ़ाना चाहते हो, ये आपके ऊपर डिपेंड है। इसलिए teacher open the door but you must enter by yourself. बच्चों, अपनी व्याकरण वृक्ष की टेक्स्ट बुक ओपन करो। आज हम व्याकरण वृक्ष पढ़ेंगे। बच्चों, आज का हमारा पाठ है पाठ बारह, विलोम शब्द। आज हम विलोम शब्द के बारे में जानेंगे। बच्चों, पाठ बारह, विलोम शब्द। विलोम शब्द का अर्थ होता है उल्टे अर्थ वाले शब्द। बच्चों देखो, यहाँ पे चार चित्र नजर आ रहे हैं। पहला चित्र है कौवे का। कौवा काला है। पहला चित्र में क्या दिखाई दे रहा है? कौवा। और वो कौवा कौन से रंग का है? काले रंग का है। अब दूसरा चित्र देखो बेटा, उसमें बतख, बतख दिखाई दे रही है, लेकिन बतख कौन से रंग की है? सफ़ेद। बतख सफ़ेद है। इसका मतलब इन दोनों वाक्य के अंदर कौन से विलोम शब्द हैं? काला सफ़ेद, यानी काला का उल्टा क्या हो जाएगा? सफ़ेद हो जाएगा। ठीक है बच्चों, कौवा काला है और बतख सफ़ेद है। और तीसरे चित्र में क्या दिखाई दे रहा है? शालू खुश है। शालू एक लड़की का नाम है, वो चित्र में खुश दिखाई दे रही है। और चौथे चित्र में मुस्कान उदास है, वो चित्र में उदास दिख रही है। तो इन दोनों वाक्य में विलोम शब्द क्या हमें पता चल रहा है? शालू खुश है और मुस्कान उदास है, यानी खुश का विलोम शब्द क्या होगा? उदास। काला सफ़ेद, खुश उदास आदि एक दूसरे के उल्टे अर्थ देते हैं, अतः ये विलोम शब्द है। बच्चों, चारों चित्र से पता चल रहा है ना कि काला का विलोम शब्द सफ़ेद और खुश का विलोम शब्द उदास, यानी ये एक दूसरे के उल्टे अर्थ दे रहे हैं, इन्हें विलोम शब्द कहते हैं।
तो अब हम विलोम शब्द की परिभाषा पढ़ेंगे, यानी विलोम शब्द किसे कहते हैं या विलोम शब्द से आप क्या समझते हैं। ऐसे शब्द जो एक दूसरे के उल्टे अर्थ देते हैं वे विलोम शब्द कहलाते हैं। जैसे सोना, जागना, हंसना, रोना आदि। मैं फिर से बोलूँगी विलोम शब्द की परिभाषा। ऐसे शब्द जो एक दूसरे के उल्टे उल्टे या फिर विपरीत अर्थ देते हैं वे विलोम शब्द कहलाते हैं। जैसे सोना, जागना, हंसना, रोना आदि। बच्चों, इसी तरह हम और भी उदाहरण के बारे में पढ़ेंगे, विलोम शब्द के अन्य उदाहरण जैसे अच्छा, बुरा, अंदर, बाहर, अमीर, गरीब, सूखा, गीला, अंधेरा, उजाला, हार, जीत। मैं फिर से पढ़ूंगी। अच्छा, बुरा, अंदर, बाहर, अमीर, गरीब, सूखा, गीला, अंधेरा, उजाला, हार, जीत, हार, जीत। इसी तरह देशी, विदेशी, साफ, गंदा, एक, अनेक, लाभ, हानि। बच्चों, लाभ का मतलब होता है प्रॉफिट और हानि का मतलब होता है लॉस। परिश्रमी, आलसी। परिश्रमी यानी मेहनती और आलसी जो काम ही नहीं करता है, जिसका काम करने का मन ही नहीं करता है। पूरब, पश्चिम। मैं फिर से पढ़ूंगी। देशी, विदेशी, साफ, गंदा, एक, अनेक, लाभ, हानि, परिश्रमी, आलसी, पूरब, पश्चिम। पूरब और पश्चिम दिशाओं के नाम हैं। नया, पुराना, भीतर, बाहर। भीतर का मतलब बच्चों अंदर, ओके। पास, दूर, यहाँ, वहाँ, सुबह, शाम, मौखिक, लिखित। मैं फिर से बोलूँगी। नया, पुराना, भीतर, बाहर, पास, दूर, यहाँ, वहाँ, सुबह, शाम, मौखिक, लिखित। मौखिक मौखिक का मतलब होता है बच्चों ओरल।
अन्य उदाहरण है आकाश, पाताल, अपना, पराया, आशा, निराशा, स्वस्थ, अस्वस्थ, खुशबू, बदबू, प्रश्न, उत्तर। आकाश, पाताल, अपना, पराया, आशा, निराशा, स्वस्थ, अस्वस्थ, खुशबू, बदबू, प्रश्न, उत्तर। समझ में आ रहा है ना बच्चों आपको? ये उल्टे अर्थ हैं। ऊपर, नीचे, कड़वा, मीठा, सुंदर, असुंदर, सरल, कठिन। कठिन यानी मुश्किल और सरल का मतलब आसान। विष, अमृत, दिन, रात, ऊपर, नीचे, कड़वा, मीठा, सुंदर, असुंदर, सरल, कठिन, विष, अमृत, दिन, रात। हम अन्य उदाहरण पढ़ेंगे बच्चों। हल्का, भारी, सुख, दुख, लेना, देना, मोटा, पतला, सच, झूठ, गुण, दोष। मैं फिर से पढ़ूंगी। हल्का, भारी, सुख, दुख, लेना, देना, मोटा, पतला, सच, झूठ, गुण, दोष। बच्चों, आपको विलोम शब्द का मतलब समझ में आया ना? तो आपको क्या होमवर्क क्या है आपका? आपको ये पाठ दो बार पढ़ना है अच्छे से, ठीक है बच्चों? बच्चों, साथ में आपको विलोम शब्द की परिभाषा और उसके उदाहरण वो कम से कम आपको चार से पाँच बार पढ़ना है पाठ को पढ़ने के साथ साथ, ठीक है बच्चों? Thank you. Have a nice day. Stay home, stay safe.